आज की मिठाए ना पानी से बनने वाली है इसके साथ ही बहुत ज़ल요 ज़वाध तैस्टी मिठाए बनकर त्यार होने वाली है चलिए देख लेते हैं मिठाए को बनाना कैसे मेत है को बनानी के लिए फाल य ही इसक लिया को भंनार को चान कर ले लेना इसके साथ ही और य हुए सूजी जो भिष ले न चाहते हैं इसके साथ ही जो आप बैस होनों फनी के primary skills अब य हुआ है उसकी साथ है तो यह जो आफ वहांब व डाना में भीर अगहını है अगर आप डालने चाहिए तो डाल सकते हैं तो आप इसको बना सकते हैं नोर्मली जब मिठाइ बनाते हैं तो मिठाइ के लिए बहुत सवाइब घी या फिर दूद के पढ़ते हैं पर देखिए हैं अब देखिए इसके लिए ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टि बनकते हैं इसके लिए आटर आटर की्घे बहुत ज़्यादा कर तयार उचाया बनाते हैं तो यह तो अब और तक बिल्कुल नहीं बनाने आपको उसके बिल्कुल इसले से पेड़ बनाके तेट लिया है, आप इसके जंगे घीवी ले सकते हैं जिसमें इसके लिए जो इनको फ्राय कर सकते हैं यह च्छलिए तोनलमल गर्म प्राइिक करेंगे एकदम और अपर से ब्राउन हो जाएंगे, और अंदर से ब्रॉब जाएंगे दोनों इनको देडरी देडरी से fry करने हैं जिसे की अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं अधर तक अच्छे से पख जाएं अब देखें मैं इने धरी देडरी फ्राइब कर लिया है और इनका जो इतना बड़ी इंगे पर कलर आया है इसके साथ यह बहु ज़्यादा क् आयवले ही मैं आथे कटॉरी चीनी लिये, 2006 मैंने आधे कटॉरी पानी डाला है क्रिसी चावical मैं आधे कटॉरी यूज की है तो आफ इतने से अने महात्य मैं इसको बनाना चाहें आप को 6 साब से बना सकते हैं आपको इसे चावाच्णिकों चलाते भी जब तो पका लेका जब तक यह जो चास्ट नहीं है, हलकी सी चिप-चिपी ना हो जाए, हलकी सी गाड़ी ना हो जाए, इस चास्ट नहीं हो ना तार वाली चास्ट नहीं बनाना, जैसे कि हम नोर्मली गुलाब जाने वाली चास्ट नहीं बनाते हैं, हलकी सी चिप-चिपी सी, इस तरह की पतला तोड़ानी चैनल होगी अब यह भी मैं पतला फोड़ा सी चाड़ करो या तो आप करना कि इस टाल और इसको इसको ग्रेंड कर लेए अर्द कि बहुत या नहीं है ब्लग नहीं हो जाए इस का हलगा चानी ज़ुँप्र या ज़ुदा बददार कर तैयार होगी आप देखें देदरे करते हुए इसमें चाछनी मिला लेनी है अब जो चासनी आप ले रहे हैं ना तो जद़ता गर्ण होने चाहिए और ये क्षिन होना थांदी होनी चाहिए जब चाहिए हल्की सी गुनगुनी सी रहे ना आपको उस टाइम इसमें भी मिला लेनी है तो देखें देदरी करते हो इसमें चॉसनी डालते जाना है और इस अच्छे से मिक्स करते जाना है और आप यसमें ड्राइट भी दो आप लक्त हो जाना अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो इसके बाद इस तरह से लड़ो बना कर तयार कर लेने हैं अब यह देख कितने बढ़ा लड़ो बन कर तयार होई तो एक बार जरूर कीजिए गा यह लड़ो आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं इसके साथ ही अगर आप इनको इस्टोर करकर रखना चाहते हैं तो आप एक महीनी के लिए इनको आसानी से स्टोर करकर रख सकते हैं यह खराब बिल्कुल नहीं होंगे मुझे उमीदे फिर्म्स आपको वीडियो जरू पसंद आया होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्कार जरू कर दीजियेगा